साल 2024 इस साल का स्वागत हर किसी ने अपने अंदाज में किया। I know आप लोगों ने भी आ, मतलब न्यू ईयर को अपने ही स्टाइल में वेलकम किया होगा, लेकिन शायद 2024 का सबसे ग्रैंड स्टाइल में वेलकम किया pat cummins ने। कमिंस ने 2023 में अपने परफॉर्मेंस से इंटरनेशनल लेवल पर गदर मचाया था, लेकिन साल 2023 से 2024 में कमिंस अपनी परफॉर्मेंस को एक लेवल और ऊपर लेकर चले गए हैं। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे किया है pat cummins ने 2024 का स्वैग से स्वागत। जानने के लिए इस वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहिए। Sportswallah देख रहे हैं आप, मेरा नाम विशाल स्वामी है। दरअसल pat cummins के लिए 2023 का साल बेहद ही शानदार गुजरा था। ऑस्ट्रेलियाई कैप्टन ने 2023 में दो आईसीसी ट्रॉफी जीतने के साथ कई बड़े कारनामे किए थे। अब कमिंस के लिए 2024 की शुरुआत भी बड़े ही शानदार तरीके से हुई। इस साल की शुरुआत में कमिंस ने अपनी कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया को पाकिस्तान के खिलाफ 3-0 से सीरीज जिताई और खुद प्लेयर ऑफ द सीरीज बने। ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच खेली गई तीन मैचों की टेस्ट सीरीज की शुरुआत साल 2023 के फाइनल महीने यानी दिसंबर में हुई थी। 14 दिसंबर से हुई ये सीरीज जो 7 जनवरी को खत्म होनी थी, लेकिन एक दिन पहले यानी 6 को ही दी एंड हो गया। सीरीज का तीसरा और आखिरी टेस्ट 5 की जगह चौथे दिन ही खत्म हो गया। कमिंस की कप्तानी वाली ऑस्ट्रेलिया ने सीरीज के तीनों ही मुकाबलों को अपने नाम स्टाइल में किया। अगर इस सीरीज की बात करें तो पर्थ में खेले गए पहले टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया ने 360 रनों से जीत अपने नाम की। इसके बाद मेलबर्न में हुए दूसरे मुकाबले यानी बॉक्सिंग डे टेस्ट में मेजबान ऑस्ट्रेलिया ने 79 रनों से पाकिस्तान को नॉकआउट करके सीरीज अपने नाम किया। दो टेस्ट मैचों के बाद फिर सिडनी में खेले गए तीसरे और आखिरी टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया ने 8 विकेट से बाजी मार सीरीज पर 3-0 से आ, मतलब बढ़त ली और अपने नाम किया। अब ऑस्ट्रेलिया के इस क्लीन स्वीप अभियान के ब्रांड एम्बेसडर रहे उनके कैप्टन pat cummins. Cummins ने इस सीरीज में गेंद से बेहद शानदार प्रदर्शन किया। इस सीरीज में कमिंस ने तीन मैचों में 12.00 की बेहद शान बेहद ही शानदार औसत से 19 बल्लेबाजों यानी 19 बल्लेबाजों का शिकार किया। इस दौरान उन्होंने तीन बार फाइव विकेट हॉल लेने का भी कारनामा किया। अब कमिंस के लिए 2023 कितना शानदार रहा था, चलिए इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा मतलब रिविजिट करा देते हैं। सबसे पहले उन्होंने जून 2023 में भारत को फाइनल में 209 रनों से हराकर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब जीता, जो ऑस्ट्रेलिया का पहला वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब था। अब इसके बाद ऑस्ट्रेलियाई कैप्टन ने इंग्लैंड के खिलाफ खेली जाने वाली एशेज सीरीज को 2-2 से ड्रॉ कर रिटेन किया। एशेज के बाद अब भारत की ही मेजबानी में कमिंस की कंपनी ने भारत को फाइनल फाइनल्स में हराकर World Cup 2023 का खिताब जीता।
कमिंस की कप्तानी वाली ऑस्ट्रेलिया ने भारत को खिताबी मुकाबले में छह विकेट से शिकस्त दी थी। आखिरी में साल के जाते जाते भी कमिंस अपने ऊपर पैसों की बारिश कराते हुए गए। आईपीएल 2024 के लिए बड़ी रकम में खरीदा गया। कमिंस को सनराइजर्स हैदराबाद ने 20 करोड़ 50 लाख रुपए की कीमत में अपने साथ जोड़ा। कमिंस आईपीएल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने। खैर, बतौर फैंस हम तो यही चाहेंगे कि कमिंस इस साल भी अपने शानदार प्रदर्शन को जारी रखें। बाकी कमिंस एंड कंपनी की शानदार सीरीज जीत पर आपकी क्या राय है, आप क्या कहना चाहते हैं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज लाइक करिए, इन्हें शेयर करिए और Sportswallah को फॉलो करिए।